नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, अगर आप जोड़ों के दर्द, घुटने के दर्द, कमर दर्द, गठिए का दर्द, मांसपेशियों का दर्द से परेशान हो गए हो तो आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त घरेलू उपाय लेकर आए हुए हैं। दोस्तों, इस घरेलू नुस्खे का इस्तेमाल आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। इसमें यूज की गई सामग्री आपके घर पर बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। आपको लेना है मरीच। मरीच जो है सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। पाँच दाने आपको मरीच लेने हैं। दोस्तों, इसे आप किसी खल की सहायता से इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में कर ले। जब यह छोटे टुकड़े में हो जाए तो दोस्तों आपको इसके बाद लेना है अदरक। अदरक जो है मांसपेशियों में खिंचाव, तनाव, सूजन, दर्द की समस्या हो, इन सब समस्या में बहुत ही फायदेमंद होता है। अदरक में कैल्शियम, फास्फोरस, विटामिन, आयरन मौजूद होता है। इसको जो है आपको लेना है और इसे खल की सहायता से इसके भी छोटे टुकड़े कर देना है। दोस्तों, जब अदरक छोटे-छोटे टुकड़े में हो जाए, उसके बाद दोस्तों आपको मिश्री लेना है, खड़ी मिश्री। अगर आप मिश्री का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो आप ना करें, लेकिन जो नुस्खा बनेगा थोड़ा कड़वा हो जाएगा। अगर आप मिश्री डालेंगे तो यह जो है आपको मीठा लगेगा और मिश्री जो है सेहत के लिए भी बहुत ही फायदेमंद होता है। उसके बाद आपको दूध लेना है एक पाव। दूध जो है दोस्तों कैल्शियम से भरपूर होता है, यह जो है हड्डियों के दर्द के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। इन सभी चीज़ों को आप लेकर इसे जो है आप उबाल लें। जब दूध आपका अच्छे से उबल जाए तब आपको इसका सेवन करना है। इसे आप छन्ने की सहायता से छान लें। आप इसे दिन में चाहे जब ले सकते हैं, शाम को भी ले सकते हैं, दोपहर में भी ले सकते हैं, सुबह भी ले सकते हैं। अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो यह जो है आपके जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द, कमर दर्द, गठिए का दर्द हो, मांसपेशियों का दर्द हो या खिंचाव आ गया हो, इन सब में जो है बहुत ही फ़ायदा करेगा। दोस्तों, इसका आपको कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा क्योंकि यह आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से बनाया गया घरेलू नुस्खा है। आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें।